दोस्तों, ये परीक्षाओं को लेकर आखिरकार इस जो है हो क्या रहा है शिक्षण संस्थानों से देखो, जब देखो केंद्र इसमें जो है हस्तक्षेप करता है, राज्य करता है हस्तक्षेप, बहुत सारी शिक्षण संस्थाएँ करती है, यू यूजीसी करती है। हमेशा से देखो इधर उधर की तमाम सारी न्यूज़ आप देख रहे होगे, पाँच छः महीनों के भीतर इतनी न्यूज़ आ गई इस पर इतनी न्यूज़ आ गई कि मतलब स्टूडेंट एकदम से बोर हो रहा है कि आखिरकार ये क्या हो रहा है, मैं पढ़ूँ या ना पढ़ूँ, किस तरीके से क्या होगा क्या नहीं होगा, सिलेबस कौन सी न्यूज़ सही माने कौन सी गलत माने, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, बहुत जो है कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहा है आजकल जो है स्टूडेंट के मन में। और अब लगता है पढ़ाई से जो है मन सबका जो है एकदम से ख़राब हो रहा होगा, क्योंकि की परीक्षाएँ होंगी, कभी कहा जा रहा है कि जो है थर्ड ईयर वालों को जो है प्रमोट परीक्षाएँ होंगी थर्ड ईयर वालों की, बाकी को प्रमोट कर दिया जाएगा। कभी कहा जाता है कि यूपी की सभी परीक्षाएँ रद्द हो जाएंगी यूनिवर्सिटी की, कभी कहा जा रहा है कि परीक्षाएँ होंगी लेकिन ये होगा सैनिटाइजर फलाना धमाका, ये सब हर चीज़ें जो है लाई जाएंगी, ये करेंगे वो करेंगे, मतलब एकदम से कितना हो इस कोरोना में जो है इतना कर दिया है, मतलब कोरोना के कारण से इतनी न्यूज आ चुकी है, इसमें इतनी न्यूज आ चुकी है, डेली एक नए अपडेट आता है कि परीक्षाओं को लेकर जो है ये शिक्षा मंत्री ने किया बड़ा फैसला, ये किया वो किया। अरे क्यों कर रहे हो भाई ऐसा? स्टूडेंट क्या घबरा जाएगा, वो पढ़ने का उसका मन नहीं करेगा, अबे छोड़ देगा परीक्षाएं वो सारी, कोई परीक्षा वरीक्षा वो नहीं देना चाहेगा, क्योंकि जब इस प्रकार की न्यूज़ जो है समाज में हमेशा कौन विश्वास करेगा आप पे जो है कि डेली ये सब आ रही है। एक न्यूज़ दीजिए, दो न्यूज़ दीजिए, तीन दे दीजिए, इस, इस तरीके की न्यूज़ होती। कभी यूनिवर्सिटी जो है लॉन्च कर देती, यूनिवर्सिटी के तरफ से भी आया था कि जो है पूरा वो उसने जो है नोटिस जारी कर दिया था कि ये परीक्षाएं सारी की सारी परीक्षाएं होंगी। और अभी जो है कल का न्यूज़ जो है आया है, अभी मैं दिखाता हूँ, सॉरी कल की करें, आज की अभी न्यूज़ आई है, अभी ताज़ी न्यूज़ है। और जो है अभी दैनिक जागरण पेपर में भी छपा था, हमने इसको पढ़ा, और भी बहुत सारे जो है सोशल मीडिया माध्यम से हमारे पास बहुत सारे इसमें आए कि परीक्षाओं को लेकर के। तो देखिए परीक्षाएँ जो है हो या ना कि कभी भी परीक्षाएं हो भी सकती है। देखिए इसमें जो है क्या रिपोर्ट आई है, विश्वविद्यालय और कॉलेज अब अपनी अटकी पड़ी प, अंतिम परीक्षा वर्ष की जो अंतिम वर्ष की परीक्षाएं हैं तीस सितंबर तक करा सकेंगे। अब इसमें भी कहा फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के लिए कहा गया, मतलब इनके लिए कुछ नहीं कहा गया, मतलब कि इनकी परीक्षाएं नहीं होनी, इनको इनको प्रमोशन दिया जाएगा। मतलब ये बताए नहीं है कि ये होगा कि नहीं होगा, ये सब वैसे चल रहा है जो है एकदम से, ठीक। तो ये विश्वविद्यालय की बता रहा है कि परीक्षाएं अब करवा सकते हैं तीस सितंबर तक। अभी क्या आया था कि यूपी की सारी सारी परीक्षाएं क्या हो जाएंगी, रद्द हो जाएंगी। हालांकि यूपी ने कहा है, जो जो है केंद्र ने इस पे जो है अपना फैसला दिया है, जो न्यूज़ में पढ़ रहा हूँ, केंद्र ने कहा है कि विश्वविद्यालय अपनी परीक्षाएं करा सकेंगे। उन्होंने ये नोटिस जारी किया है आज की वीडियो, मतलब आज के इस जो है न्यूज़ में जो है आपके पास आया भी होगा, तो उसको मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। आज जो है केंद्र ने जो है क्या क्या शिक्षा गृह मंत्री जो है उन्होंने क्या किया है, उन्होंने ये सलाह दी है यूनिवर्सिटियों को या कहा है कि आप जो है करवा सकते हो तीस सितंबर तक, वो आप पे डिपेंड करता है कि ऐसे राज्य सरकार क्या करे वो करे, ये सारी चीज़ें हैं। तो देखिए दोस्तों, यूपी दो दिन बाद इस पर निर्णय लेगी। यहाँ पे देखिए विश्वविद्यालय और कॉलेज अब अपनी अटकी पड़ी अंतिम वर्ष की परीक्षाएं क्या करेंगे, करा सकेंगे।
गृह मंत्रालय की अनुमति के बाद यूजीसी ने सोमवार देर रात विश्वविद्यालय और कॉलेज की परीक्षाओं को लेकर संशोधित गाइडलाइन जारी की है। को खत्म कर दिया गया है। साथ ही अंतिम वर्ष की परीक्षाओं को अनिवार्य बताते हुए इन्हें सितंबर के अंत तक कराने की अनुमति दी है। यूजीसी ने विश्वविद्यालयों और कॉलेजों को यह भी छूट दे दी है कि वह इन परीक्षाओं को स्थानीय परिस्थितियों को देखते हुए 30 सितंबर तक कभी भी करा सकते हैं। जब वहाँ की परिस्थिति सही होगी तो उसके हिसाब से परीक्षाएँ करवा दो। अब परीक्षाएँ सितंबर में आप करवाओगे, रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट के बाद में कब बंदा वो पढ़ेगा आगे, उसको पता चलेगा कि पास हूँ कि फेल हूँ, ये है वो है, क्या बात। हालाँकि यूजीसी को इसकी जानकारी देनी होगी। यूजीसी ने इससे पहले 29 अप्रैल को जारी गाइडलाइन में सभी बीबी को मतलब विश्वविद्यालयों और कॉलेजों से 1 से 15 जुलाई के बीच में अंतिम वर्ष की परीक्षाएँ कराने को कहा था, जबकि पहले और दूसरे वर्ष की परीक्षाएँ कराने के लिए 15 से 30 जुलाई तक का समय तय किया गया था। इस बीच कोरोना के तेजी से बढ़ते संक्रमण को देखते हुए कई राज्यों ने परीक्षाएँ कराने से हाथ खड़े कर दिए हैं, जिनमें यूपी अपना शामिल है। यूपी की न्यूज़ आपने देखा होगा, उसमें हमने भी बताया कि यूपी ने सारी परीक्षाएँ रद्द कर दी हैं। और देखिए यहाँ पे हम दिखाने जा रहे हैं यूपी सरकार ने क्या किया है, कहा है कि जो है हम एक दो दिन में निर्णय करके बताएँगे परीक्षाएँ होंगी कि नहीं होंगी। अभी जो है तीन चार दिन पहले न्यूज आई थी कि जो है परीक्षाएँ सारी की सारी रद्द होंगी। अब ये कह रहे हैं दो दिन के बाद निर्णय करेंगे, देखते हैं क्या होता है। और भी यहाँ पे देख सकते हो आप, विश्वविद्यालय ने सितंबर में कर, परीक्षा कराने का फैसला किया, ये किया वो किया, बहुत सारे जो है न्यूज़ हैं। गृह मंत्रालय ने दे दी विश्वविद्यालयों को परीक्षाएँ कराने की अनुमति, यूजीसी जल्द जारी करेगा परीक्षा तिथियाँ। ठीक है, ये सब सारी चीज़ें आप देख सकते हो हो रही हैं। तो अब जो है जैसा होगा वैसा फिर देखा जाएगा दोस्तों। तो ये न्यूज़ आई तो हमने सोचा बता दें आपको, बहुत सारे स्टूडेंट परेशान हो रहे थे, तो परेशान नहीं होना है, बस आपको जो है अपने जो है स्कूल से कॉलेज से जो है बने रहना डायरेक्ट लगातार, क्योंकि ये परीक्षाएं ऐसी होती है यूनिवर्सिटी की, इसमें जो है कब हो जाए, कब फ़ोन करके आपको बुला लिया जाए, कब होंगी कब नहीं होंगी, इसका कुछ पता नहीं चलता जल्दी। ठीक, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप पढ़ाई करते रहें, चैनल की वीडियोज़ वगैरह देखते रहें, आप परेशान बिल्कुल मत होइए, मैं आपके साथ हूँ। और जो लेक्चर आपको बताना हो कि ये लेक्चर हमें चाहिए सर, उसको मैं बता।